एक वेद की आज्ञा ऐसी है कि उसमें परमात्मा ने हमें कुछ कार्य करने से रोका, लेकिन हमने किया, हमने किया तो हमारी पीढ़ियां बर्बाद हो गई, हम गुलाम हो गए। जानते हो वेद की वो आज्ञा कौन सी है? सीधे होके बैठो, मेरे साथ बोलो। वेद की आज्ञा को बड़े सम्मान से बोलते हैं। कमर गर्दन सर सीधे करो, बोलो मेरे साथ, अक्षैर मा दिव्यः, अक्षैर मा दिव्यः। परमात्मा वेद में कहता है जुआ मत खेलो। अक्षैर मा दिव्यः मतलब जुआ मत खेलो। वेद कहता है तू जुआ खेलेगा तेरा परिवार बर्बाद हो जाएगा, तेरी पत्नी रोएगी, तेरे बच्चे रोएंगे, तेरे घर में से सुखों का डेरा उठ जाएगा, इसलिए जुआ कभी मत खेल। लेकिन फिर भी हमारे इतिहास में जुआ खेला गया। खेला गया कि नहीं? किसने खेला था? किसने खेला था? अच्छा पूरा नाम। भाइयों को हार गए। इससे क्या आगे बताओ क्या हार गए? भाई, पत्नी, स्वयं अपनी धन संपत्ति हार गए, और क्या हार गए? महाराज युधिष्ठिर जुए की उस वेदी पर बैठकर राज्य हार गए। राज्य, राज्य किसी राजा के बाप की बपोती नहीं होता। बोलो राजा, राज्य किसका होता है? राजा का कि प्रजा का? किसका होता है? राज्य प्रजा का होता है। राजा तो सेवक होता है, उस प्रजा की सेवा करने के लिए नियुक्त किया गया होता है, और उसने राज्य को अपने बाप की संपत्ति समझकर जुए में हार दिया। बताओ अधिकार था? अधिकार था? और एक बार नहीं, दो दो बार। जब पहली बार हारा तो पितामह भीष्म आदि के धिक्कारने पर धृतराष्ट्र ने इसका सब कुछ वापस लौटा दिया, लेकिन शकुनी के फिर से ललकारने पर महाराज युधिष्ठिर ने दोबारा जुआ खेला और फिर सब कुछ हार गए, फिर राज्य हार गए। और इसी जुए की विभीषिका पर खड़ा हुआ महाभारत का युद्ध। इन्हें बारह साल का अज्ञातवास, इन्हें बारह साल का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास झेलना पड़ा। यह जंगल में गए, दर दर भटके, भीख मांगकर खाया इन्होंने। कारण वेद की आज्ञा का उल्लंघन। दुनिया के सबसे प्रतापी लोगों ने, सबसे भयानक योद्धाओं ने भीख मांगकर बारह साल बिताए हैं। कारण था वेद की आज्ञा का उल्लंघन। इन्होंने वेद की आज्ञा का उल्लंघन किया था। जानते हो उस समय जब इन्होंने जुआ खेला, उस समय श्री कृष्ण किसी युद्ध पर गए हुए थे। लौट कर आए और उन्हें पता चला कि इन्होंने वेद की आज्ञा का उल्लंघन किया है, तो श्री कृष्ण को बहुत क्रोध आया। क्रोध आया, जंगल में इनसे मिलने गए और जंगल में इनसे मिले तक नहीं, इतने गुस्से में थे, जाकर अपनी बहन से मिले। द्रौपदी को श्री कृष्ण अपनी बहन मानते थे, इसीलिए द्रौपदी को कृष्णा भी कहा जाता है, कृष्ण की बहन कृष्णा। तो उससे जाकर कहे कि कृष्णा, जब ये लोग वहां जुआ खेलने के लिए उद्यत हो रहे थे, वेद की आज्ञा का उल्लंघन कर रहे थे, तू तो गुरुकुलों की स्नातिका है, तूने इन्हें जुआ खेलने से, वेद की आज्ञा का उल्लंघन करने से क्यों नहीं रोका? द्रौपदी ने कहा, भ्राता जी, ये तो क्या, इन, मैं तो क्या, कोई भी इन्हें जुआ खेलने से उस समय रोक नहीं सकता था। ये तो ऐसे अंधे हो गए थे, इनकी इनकी बुद्धि ने सोचने समझने का काम ही बंद कर दिया था। और कहती है मैं तो ये कहती हूं, अगर उस दिन आप भी वहां होते तो इन्हें वो पाप करने से रोक नहीं सकते थे। तो श्री कृष्ण क्रोधित होकर गरज कर कृष्णा को कहते हैं, डांट कर कहते हैं कि सावधान कृष्णा, ये मत कह, अगर मैं उस सभा में मौजूद होता तो मैं इन्हें समझा बुझाकर या डांट फटका कर इन्हें वेद की आज्ञा का उल्लंघन करने से रोक देता, इन्हें जुआ न खेलने देता। द्रौपदी बोली, आप जानते नहीं उस समय इनके सिर पर क्या सवार था, ये किसी सूरत में रुकने वाले नहीं थे। तो श्री कृष्ण कहते हैं, अगर मेरे समझाने या डांटने से भी ये जुआ खेलने से बाज ना आते तो मैं शपथ पूर्वक कहता हूं द्रौपदी कि मैं चक्र सुदर्शन उठाकर उस भरी सभा में वेद की आज्ञा का उल्लंघन करने वाले एक एक व्यक्ति का सर धड़ से अलग कर देता, लेकिन मैं वेद की आज्ञा का उल्लंघन होने नहीं देता। यहां से दो बात पता चलती है। एक तो ये कि श्री कृष्ण वेद की आज्ञा का उल्लंघन करने के कितने खिलाफ थे और वेद की आज्ञा के लिए कितने तत्पर थे। और दूसरी बात यह पता चलती है कि वो सभा जिसमें वो सर धड़ से अलग करने की चुनौती दे रहे हैं, उस सभा में दुनिया के सबसे उत्तम योद्धा बैठे हुए थे, लेकिन अकेले श्री कृष्ण सबका सर धड़ से अलग करने की बात कर रहे हैं। इसका मतलब उनके काल में श्री कृष्ण जैसा दूसरा कोई योद्धा विद्यमान नहीं था। श्री कृष्ण अपने काल के सर्वोत्तम योद्धा थे, उनके जैसा योद्धा एक भी नहीं था, एक भी नहीं था। इसी जुए की विभीषिका पर खड़ा हुआ महाभारत का युद्ध, अठारह अक्षौहिणी अक्षौहिणी सेना मारी गई। ये कुरुक्षेत्र, अठारह अक्षौहिणी सेना। लोग तो बहुत बड़े बड़े आंकड़े बताते हैं, लेकिन कुरुक्षेत्र और आसपास का जो यमुना नगर और पानीपत तक का जो इलाका है, यदि यहां तक की हम बात करें और हम सोचें कि यहां कितनी सेनाएं खड़े होकर लड़ सकती हैं, तब भी सबसे कम आकलन करने पर भी हमें यह कहना पड़ेगा कि कम से कम एक करोड़ योद्धा मारे गए। योद्धा ही नहीं, वहां विद्वान भी मारे गए। केवल योद्धा नहीं, विद्वान मारे गए। अर्थात वेद की आज्ञाओं को पढ़ने और पढ़ाने वाले मार गए, मारे गए, और वे मारे गए जो वेद की आज्ञाओं को पढ़ने और पढ़ाने वालों की रक्षा करते थे। सारे विद्वान लगभग देश भर के, दुनिया भर से चुन चुन कर वेद के विद्वान मारे गए। और तब पूरी दुनिया में फैला वेद की अविद्या के कारण अंधकार, वेद की वेद की विद्या समाप्त हो गई और वेद की विद्या के अभाव में अविद्याओं ने जन्म लिया और एक ऐसा अंधकार फैला कि पांच हजार साल से हम उसी अंधकार में धप्पे मार रहे हैं, हमें आज तक कुछ हाथ नहीं लगा है। आज पांच हजार साल हो गए महाभारत का युद्ध बीते हुए और ऐसी परिस्थिति हमारी हो गई।
हम भूल गए कि हम श्री कृष्ण की संतान हैं। वो श्री कृष्ण जो वेद की आज्ञाओं का उल्लंघन करने वालों को चुनौती देता है कि मैं मार डालूंगा, लेकिन वेद की आज्ञाओं का उल्लंघन होने नहीं दूंगा। लेकिन हमने तो इस अविद्या के अंधकार में फंसकर श्री कृष्ण को ही न जाने क्या बना डाला है। श्री कृष्ण से क्या क्या काम न हमने करा दिए। श्री कृष्ण पर चारित्रिक आरोप लगाए हमने। किसके साथ आरोप लगाते हैं? वो स्त्री है ना, क्या नाम है? राधा है। राधा कौन थी भाई? राधा कौन थी? यशोदा के बड़े भाई थे, उनका नाम था रायण। क्या नाम था यशोदा के बड़े भाई का? रायण। और रायण की पत्नी जो यशोदा से बड़ी थी उम्र में, उनका नाम था राधा। क्या नाम था उनका? राधा। अच्छा बताओ, श्री कृष्ण की मां, श्री कृष्ण की माता जी यशोदा, उनके भाई की पत्नी श्री कृष्ण की क्या लगी? अरे बोल पड़ो, तुम्हारे मां के भाई की पत्नी तुम्हारी क्या लगेगी? मामी लगी कि नहीं लगी? राधा रायण की पत्नी थी जो यशोदा के भाई थे, वो श्री कृष्ण की मामी लगी। और हम श्री कृष्ण की मामी के साथ श्री कृष्ण पर गंदे और ओछे आरोप लगाते हैं, लांछन लगाते हैं। श्री कृष्ण की क्या हालत कर दी? चक्र सुदर्शनधारी श्री कृष्ण, चक्र सुदर्शनधारी श्री कृष्ण। हम कहते हैं ना कि कोई आदमी वेद की आज्ञा को स्थापित करने के लिए, धर्म की स्थापना के लिए किस हद तक जा सकता है, श्री कृष्ण को देखो किस हद तक जा सकता है। युद्ध के प्रारंभ में ही श्री कृष्ण ने प्रतिज्ञा की कि मैं इस पूरे युद्ध में हथियार, पूरे युद्ध में हथियार नहीं उठाऊंगा। लेकिन युद्ध में गड़बड़ हो गई, एक बूढ़े आदमी ने प्रतिज्ञा कर ली, बोला दस हजार रोज मारूंगा। कौन? कौन? पितामह भीष्म। अर्जुन को कहा श्री कृष्ण ने, इसे मार, नहीं तो युद्ध बुद्ध चल लिया, दो चार दिन में सब निपटा देगा। अर्जुन बोला ये मेरे बस का नहीं है, इसे मारा नहीं जा सकता। और जब पितामह भीष्म ने हाहाकार मचा दिया और पांडवों की सेना ऐसा लगता था जैसे आज ही खत्म हो जाएगी, तब श्री कृष्ण कैसे व्यक्ति थे, अपनी प्रतिज्ञा को मिट्टी में मिलाकर तोड़कर और रथ का पहिया उठाकर मारने तोड़ पड़े कि धर्म का नाश नहीं होने दूंगा, मेरी प्रतिज्ञा जाए सो जाए, लेकिन मैं धर्म का नाश नहीं होने दूंगा, मार डालूंगा उस हर आदमी को जो धर्म को नष्ट करने के लिए खड़ा होगा, चाहे वो पितामह भीष्म ही क्यों ना हो। ऐसे थे श्री कृष्ण। और हमने श्री कृष्ण की क्या हालत कर दी है, क्या हालत कर दी। चूड़ी बेचने वाला है, मनियारे का भेष बनाया, श्याम चूड़ी बेचने आया। बताओ, ठेली लगवा दी श्री कृष्ण को, वो ठेली लगा के चूड़ी बेच रहा है। रात श्याम सपने में आए, धैया पी गए सरर सरर। ये इतनी गंदी बात है, बैठकर कभी विचार करना एकांत में तब पता चलेगा। इतना गंदा आरोप संसार में कोई किसी पर नहीं लगा सकता।
हैं? कल पनघट पे मोहे घेर लियो रे, मोरी पतली कलैया मरोड़ दियो रे। मैं तुमसे पूछता हूं, तुम में कितनों की बहनें हैं, कितनों की बेटियां हैं? एक लड़का है जो रास्ते में चलती हुई लड़कियों के हाथ पकड़ के मरोड़ देता है, उन्हें छेड़ता है। ऐसे लड़के के हाथ में कितने लोग हैं जो अपनी बहन और बेटी का हाथ देना पसंद करेंगे, ब्याह करना पसंद करेंगे उससे? है कोई? श्री कृष्ण, जिन्होंने जब अपनी पत्नी के साथ विवाह कर लिया रुक्मिणी के साथ, तो रुक्मिणी ने कहा ठहरो, विवाह तो हो गया है लेकिन बड़ी सावधानी से जीवन जिएंगे, मैं पुत्र तो चाहती हूं लेकिन साक्षात आपके जैसा। श्री कृष्ण ने कहा फिर तो तपस्या करनी पड़ेगी। बोले कैसे? बोले वैद्य के पास चलते हैं। वैद्य के पास गए, विद्वान के पास गए, विद्वान से जाकर कहा कि हम ऐसा पुत्र चाहते हैं जैसा मैं स्वयं हूं। तो उन्होंने कहा बारह साल तक ब्रह्मचर्य का पालन करो। अपनी ही पत्नी के साथ जो व्यक्ति ब्रह्मचर्य से जीवन जीता हो उस पर कितने गंदे आरोप लगाए। बारह साल तक कठोर ब्रह्मचर्य का पालन करके औषधियों और पथ्य का अनुसरण करते हुए केवल एक पुत्र अपने पूरे जीवन में उत्पन्न किया श्री कृष्ण ने, और उस पुत्र का नाम था प्रद्युम्न। और प्रद्युम्न साक्षात श्री कृष्ण की छवि था। कहते हैं जब प्रद्युम्न युद्ध के लिए चलता था तो श्री कृष्ण उसकी छाया जैसे लगते थे, इतना भयंकर योद्धा पैदा किया। कहते हैं श्री कृष्ण को एक दिन मां रुक्मिणी ने मोर का पंख दिया, कहा इसे अपने मुकुट में लगाकर रखा करो हर समय। श्री कृष्ण ने कहा इसकी क्या जरूरत है? बोले जब तुम दोनों पिता पुत्र आते हो तो मैं पहचान नहीं पाती हूं कि इनमें प्रद्युम्न कौन सा है और कृष्ण कौन सा है, इसलिए अपने मुकुट में हर समय मोर का पंख लगाकर रखा करो। इसीलिए श्री कृष्ण के साथ मोर का पंख जुड़ गया। आज तक चला आता है, लोग उस मोर के पंख को श्री कृष्ण के साथ जोड़कर देखते हैं। लेकिन हमने हमने तो श्री कृष्ण की दुर्गति कर दी। हमने श्री कृष्ण को नाचने वाला बना दिया, रास करता है, औरतों के साथ गंदा व्यभिचार करता है। श्री कृष्ण महान योद्धा थे, चक्र सुदर्शनधारी, ऐसे महान योद्धा जिसके सामने खड़े होने का सामर्थ्य संसार में किसी में नहीं था। जो छोटा है आयु में, लेकिन उससे चार गुनी आयु का पितामह भीष्म उसके सामने दूर खड़ा होकर उसे प्रणाम करता है। गुरु द्रोणाचार्य जिसे प्रणाम करता हो और उस काल के महान से महान लोग जिसे दूर से खड़े होकर प्रणाम करते हो, जिसकी ओर शत्रु भी मारने की नीयत से उठकर खड़ा नहीं होता। कर्ण से मिलने चले आए। कर्ण जो दुर्योधन का दाहिना हाथ था, उसे जब समझाने के लिए श्री कृष्ण आए तो एक बार भी मन में शत्रुता का भाव नहीं आया कर्ण के। कर्ण को बुलाया तो चुपचाप बुलाने से चला गया। बड़ा भी था उम्र में, तब भी बुलाने से चला गया। और वो समझाते हैं तो चुपचाप सुनता है, लेकिन अपने मित्रता के भाव को प्रदर्शित करते हुए कहता है, जब श्री कृष्ण कहते हैं कि तू पांडवों के साथ आ जा, तो कर्ण कहता है जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा। कैसे कुठार चलने दूंगा? जीते जी उसे बचाऊंगा या आप स्वयं मर जाऊंगा। वो अपनी प्रतिज्ञा के लिए लड़ता है, लेकिन श्री कृष्ण के खिलाफ उसके मन में कोई द्रोह पैदा नहीं होता। जब श्री कृष्ण उसे बताते हैं कि तू तो इन्हीं पांडवों का बड़ा भाई है, तो वो श्री कृष्ण से कहता है कि मेरी यह जन्म कथा गोपन है कृष्ण, आप छिपा रहिए, इसे छिपा कर रखिए, सबके सामने प्रकट मत कीजिए। वो पांडवों को जानता है, कहता है मेरी यह जन्म कथा यदि पांडव जान जाएंगे तो कहते हैं राज्य न स्वयं कभी लेंगे, सारा राज्य मुझे देंगे और मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, वे तो बेचारे फिर ऐसे ही रह जाएंगे। अगर राज्य पांडवों ने मुझे दे दिया तो मैं तो दुर्योधन को दे दूंगा, भैया मैं इसे छोड़ने वाला नहीं हूं, मैं तो दुर्योधन का हाथ नहीं छोड़ूंगा। श्री कृष्ण ऐसे भयानक शत्रु को समझाने गए और शत्रु विनीत और विनम्र स्वर में उन्हें सुनता है। ऐसे थे श्री कृष्ण चंद्र महाराज। और हमने अपने पिता श्री कृष्ण चंद्र महाराज को क्या कर दिया, क्या हालत कर दी।